नमस्कार आप देख रहे हैं स्टोरी हाउ और मैं हूँ आपके साथ प्रांजला रहा है। नया साल चंद दिन दूर है हर कोई बढ़ चड़ कर जशन मनाना चाहता है लेकिन कुरोना महामारी के कारण हो सकता है कि कई शहरों और राज्यों में ऐसा संभवना हो। देजभर में लगतार बढ़ते कोरोना के मामलों को देखते हुए ऐसा कहा जा रहा है कि राज्यों की सरकारे न्यू यर को लेकर काफी अलट हैं और न्यू यर के सेलिबरेशन पर कुछ सक्त हिदायते लोगों को दी जा सकती है जिनका उनको पालन करना होगा। दिरसल जहां जहां नाइट कर्फियों लगा है वहां रात में सावजनिक दौर पर जशन मनाने की अनुमती नहीं मिल सकती है। राजे सरकारे इस बारे में गाइडलाइन बनाने में जुटी हैं जल्धी नियम सामनी आ जाएंगे। पुलिस अधिशकोकों को परिपत्रे ज़ारी करेगी। पुलिस अधिशकों के इवं दूसरों के स्वास्थे के लिए ज़रूरी है। देश के इन राजियों में लगा है नाइट कर्फिय। पंजाब के सभी शेहरों में नाइट कर्फ्यू है राजिस्थान में आठ सिलो मुख्यालों में नाइट कर्फ्यू है इनमें जैपूर, जोदपूर, अजमेर, बीकनेर, पोटा, अलवर, उधैपूर, भिलवाडा, शामिल है महराष्ट में 22 दिसंबर से 5 जनवरी तक रात के कर्फ्यू की घोशना की गई है गुजरात के बड़े शेहरों में नाइट कर्फ्यू है मध्य प्रदेश में इन दौर, भोपाल समेथ अने शेहरों में रात की आवजाही बंद है वही ऐसी संभावनाय जताई जा रही है कि क्रिस्मस सेलिब्रेशन और NEW YEAR पर सरकार की और से ही गाइडलाइन्स जारी कर दी जाएगी अगर ऐसा होता है तो हर किसी को कोरॉना की इन गाइडलाइन्स का पालन करना होगा हर हाल में तो वहीं इन guidelines में ये तो अनिवारे होगा कि मास्क पहने और दूरी का ध्यान रखे साथ ही भीड एकटी नहीं होनी चाहिए लेकिन ये भी देखना होगा कि अब सरकार इस New Year celebration के लिए और कौन-कौन से एतियात बरते हुए नसराती है हम आपसे ये जरूर जानना चाहेंगे कि आप अपना नया साल यानि की 2021 कैसे मनाने वाले हैं हमें कमेंट करके जरूर पताएं फिलहाल के लिए इस वीटियो में इतना ही कर एक नए टॉपिक के साथ फिर मुलागात होगी अभी दीजे इजासत थैंक्यू